निगाहों में मंजिल थी, गीरे और गीर के संभलते रहे, हवाओं ने बहुत कोशिस की, मगर ये वो चीराग थे जो आन्हियों में भी जलते रहे नमस्कार दोस्तों, अब सभी का मेर चैनल पॉस्टिय अप्रोच में स्वागत है आज की स्कलास में, 2016 टैट में जो कोशिन आये थे, कमिश्ट्री के उन्हें डिसकस करेंगे और देखेंगे कि इस टैट के एक्जाम में आपका कितना स्कोर रहता है और आपको कितने कोशिन आते हैं इसका जो राइट अंसर है, वह है कैल्सियम आक्साइड यानि जिससे क्या कहते हैं, चुना कहते हैं तो ध्यान से सुनेगे, जब यह कैल्सियम आक्साइड पानी के साथ मिक्स हो जाता है, फिर यह बनाता है कैल्सियम हाइड्रोक्साइड यानि C A O H twice यह कब बनाता है जब यह से पानी के साथ mix करते है और जब पानी के साथ mix यह हो जाता है उसके बाद जब यह से white wash हम करते हैं तो यह जो atmosphere होता है उसमें present carbon dioxide के साथ जो है react करके carbon dioxide के साथ react करके क्या बनाता है calcium carbonate बनाता है कि चुना करने के कुछ समय बाद ही जो है उसके उपर सफीदी बड़ी निखर के आती है कुसमें बाद ही वो चमकता है वो क्यों चमकता है कुसमें के बाद ध्यार से सुन लीजिए एक अगबार फिर से वो कौन सक मुझे सबसे पहले हम चुना लेंगे that is C A O उसे पानी में डालेंगे हमारे पास बनेगा कैलसियम हाइडर उकसाइड जिसे बूजा हुआ चुना भी कहते है जब ये वायू मंडल में प्रजेंट कार्वन डायोकसाइड गैस के हतर एक्ट करता है कैलसियम कार्वोनेट बनाता है जो किसका फार्मूला है संगमरमर का फार्मूला जिसके अपनी प्रॉपर्टी है चमकने के ठीक है चलिएगा नेक्स्ट कोशन के उपर विच गैस इस फिल्ड इन डा पैकेट सॉप चिप्स ये तो अंसर आप सभी को आने चाहिए कौन सी गैस जो है चिप्स के पैकेट में होते है O2, N2, H2 and helium चिप्स के पैकेट मतलब जो आप खाते हो लेज, कुरकुरे, etc तो इसमें जो है वो गैस होती है कौन सी ओप्सन नंबर B ये तो सभी का अंसर जो है ठीक होना चाहिए नेक्स्ट कोशन देखेगा लिटमस जो है किस प्लांट से जो है निकाला जाते है लाइकन, हाइड्रेंजा, पैटूनिया अप्सन D है इसका जो राइट अंसर है लाइकन विल बी अवर राइट अंसर नेक्स्ट कोशन के तरफ चलेंगे अटमस्फेर ओफ विच प्लांट इस मेड़ अप अफ लाउड ऑफ सल्फियूरी कैसिड किस प्लांट का अटमस्फेर जो है सल्फियूरी कैसिड का बना है उप्सने विनस उप्सन भी सैटरन उप्सन से मर्क्रियड उप्सन D जो पिटर तो इसका जो राइट अंसर है इस विनस उप्सन नंबर A विल भी अवर राइट अंसर ठीक है नेक्स कोशन की तरफ चलेंगे जो आट होते हैं चींटिया होती है वो काटती हैं तो क्या एसिड जो इंजेक्ट करती हैं उनके काटन में कौन सा इसिड होता है इस कोशन का अंसर बताने से पहले मैं आपको बता दू एक्जाम में PYQ को सॉल्व किये बगएर मत जाएगा अगर अभी तक प्रिवेस यर कोशन को सॉल्व नहीं किया है आज ही हमारे वर्टसेप के उपर मैसेज कीजिएगा ठीक है और लास्ट फाइब यर के PYQ को जो अपने वर्टसेप के उपर पाईएगा और वो भी बिल्कुल सॉल्वड है ठीक है और इसके साथ अगर PCM के नोटस अभी तक आपने हमारी चैनल के नहीं देखे उन्हें भी लीजिएगा सारे के सारे नोटस बिल्कुल फ्री हैं फ्री ओफ कोस्ट है टेलिग्राम चैनल के उपर हमें जोइन कीजिएगा हर एक चीज का लिंक जो है आपको नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो वीचे इस प्रिजेंट इन आंट बाइट सभी को पता है तैट इस मिथेनोग एसिड ठीक हो नैटल लीफ में भी यही एसिड पाए जाता है चलिएगा बेकिंग पाउडर किस किस का मिक्चर है बेकिंग सोड़ा प्लस टार्टरिक एसिड बेकिंग सोड़ा प्लस टार्टरिक एसिड बेकिंग सोड़ा प्लस सिटरीक एसिड बेकिंग सोड़ा प्लस ऑक्जालिक एसिड इसका जो राइट अंसर है इस आप्स नमबर ए बेकिंग soda plus tartaric acid जो है baking powder के अंदर मिलता है next question देखेगा the pH value of acid rain is the pH value of acid rain is of drops number B that is less than 5.6 देखिए काम्याभी हमें ना मिले वो एक अलग बात है लेकिन हम मेहनत ही ना करें ये तो गलत बात है अगर आप daily classes जो है लगा रहे है 9.30 पे जो है daily classes लगती है के लिए और आप अपने भभी से के लिए चिंतिन्त है और daily classes लगा रहे हैं इन notes का फाइदा उठा रहे हैं अगर ये notes आपके knowledge में value provide कर रहे हैं अभी से अभी like कीजिए और कम से कम अपने दो दोस्तों के साथ जुरूर से अभी जिएगा next question देखिएगा which metal in human head which metal melts in human head में कौन सा metal जो है पिखल जाता है gallium tain lead और germanium इसका जो राइटन सब्सक्राइब रॉप्सन नंबर है gallium विल भी राइटन सा next question देखिएगा कोशन नंबर 40 which of the flowing compound can be used to prevent from storing of milk कौन से compound का यूज़ किया जाता है sodium bicarbonate sodium carbonate calcium oxidate na2 और इसका जो राइटन सब्सक्राइब sodium bicarbonate विल भी राइटन सा next question देखिएगा amphoteric oxide react with amphoteric oxide क्या होते हैं जो acid होने के साथ सब्सक्राइब होते हैं यानि ठीक है दोनों के साथ वो रिएक्ट कर सकते हैं तो amphoteric oxide react with acid as well as base any option c both a and b will be our right answer ठीक है इन amalgam alloy one of the metal is amalgam alloy में एक metal कौन सा होता है तो इसका तो बीना option देखे भी आपका सही answer होना चाहिए that is mercury will be right answer देखिए अभी तक बारा कोशन हमें ने किये तो मुझे नहीं लगता कि एक भी कोशन ऐसा होगा कि आपको वो आतान होगा बारा के बारा कोशन आपको यह सारे के सारे आते होंगे नेक्स कोशन देखेगा solder is an alloy of solder किसका अलवाय है यह है option number a that is vb and tin का lead और tin का जो है solder alloy है next question देखेगा dash is used for welding of railway track किसका use के जाता है welding के लिए option है ZNO plus C MNO2AL Fe2O3 plus AL and ZNS plus CU तो इसका जो right answer that is our option number C Fe2O3 plus AL will be right answer next question देखेगा heating up of sulfide or in the presence of air at high temperature is called इसे क्या कहते हैं फिर से सुनिए heating of sulfide or in the presence of air at high temperature calcination corrosion galvanization and option D roasting कौंटसा अंसर है इसका that is option number D roasting will be our right answer ठीक next question देखेगा सीना बार इस दा और आप सभी को पता है that is option number B mercury यह तो बताने की नेड़ी नहीं है लगभग का आज कम से कम पांचमी बार इस को हम पढ़ रहे हैं next question देखेगा और making ornament of gold it is mixed with gold के जब अब भूशन वगएरा बनाए जाते हैं उन्हें किसके साथ mix के जाता है silver और जिंक जिंक और copper copper silver और all of this तो इसका जो राइट असर डैट इस copper और silver will be our right answer देखिए ये question तो बहुत ही ज़्यादा अशान है इतना आपको भी पता है इससे जो है level आपका थोड़ा सा ज्यादा रहेगा टैट का ये 2016 में आया है आप टैट जो दोगे वो 2023 का टैट होगा तो इससे पहले की classes अगर अभी तक नहीं देखी 10 classes इससे पहले और इडी चैनल के ऊपर जो है ले ली गई है और उसके सासे तो आज के आज ही वर्सैप पे message कीजिएगा वर्सैप नंबर जो है चैनल के about section में भी है और इस वीडियो के नीचे description box में भी आपको मिल जाएगा चलिए next question देखे ऑक्साइड्स of non-metal non-metal के जो oxides होते हैं वो कैसे होते हैं option ए acidic option भी basic option C neutral इसका जो right answer है वो है acidic और neutral हमारे पाक anatomy की option number D A और C will be right answer देखें यूँ जमीन पे बैठकर आसमान को क्यों देखता है यूँ जमीन पे बैठकर आसमान को क्यों देखता है पंक घोल मेरे दोस्त पंक घोल यह जमाना सिर्फ उडान देखता है अर्थी इंप्यूर्टी जो होती हैं और क्ले की associated विद और उन्हें क्या कहते हैं फ्लक्स गैंग स्लाइग अल अल अब दीस इसका जो राइट पांस है डैट इस आवर ऑप्सन नंबर भी गैंग जो है उससे कहा जाता है ठीक है नेक्स्ट कोशन की तरप चलेगे एक्वार पूछा जाता है एक्वारीजिया इस दा फ्रेश मिक्चर ऑफ कंसेंट्रेटीड हाइट्रोग्लोरीक एसिद यह वह हैं याद रखेगा कई बार कंफ्यूजन करने के लिए नाइट्रीक एसिद भी पहले दिया जाता है तो हैज़्ट्रोलिक जो एक्षिड एक्षिड अश और concentrated nitric acid होता है one अगर यह reverse में लिखा हो then one is to three जो है इसका right answer होगा तो इसे ध्याम से देख लीजिए गाँ ठीक है next question की तरफ चलेंगे question number 51 dash is a non-metal which is liquid कौन सा non-metal है जो liquid है hint आपको दे देता हूँ ठीक है वो ऐसा non-metal है जो आपके हाथ पे रखने पे पिगल जाएगा तो यह आपके लिए homework रहा आपने comment करके जुरूर बताना है भले ही आपको यह question आता है फिर भी comment कीजिएगा नहीं प्रेस्ट नेच्रोल गैस का में कंपोनेट क्या है इथेन प्रोपेन मिथेन इड ब्यूटेन इसका जो राइट अंसर डैट इस ऑप्सेंस नंबर से मिथेन और जो हमारे घरों में LPG आती है लिक्विड पेट्रूलियम गैस ठीक है उसमें जो है हमारा में कॉंस्टिटिट क्या होता है प्रोपेन और ब्यूटेन याद रखेगा नेक्स्ट कोस्टिन इस कोशन नंबर 53 इन इलेक्रोलिटिक रिफाइनिंग इंप्योर मैटल इसमेंग इंप्योर मैटल इसमेड अनोड कैथोर्ड सुलूशन और आल ओफ द अबब तो इसका जो राइट अंसर है देखिएगा 54 वीनेगर इस बैस परसेंट ओफ एको स्लूशन ओफ एसिटिक एसिड कितना परसेंट एको स्लूशन ओफ एसिटिक एसिड का इसका जो राइट अंसर है डैट इस आवर ऑप्शन नंबर सी 3-4 परसेंट नेक्स्ट कोशन देखिएगा मॉलिक्यूल्स ऑफ है वह किस किस साल है फट्रश ऑफ सड्यमेंड पोटासियम के ठीक है एक नेक्स कोचन देखे गा 57 chemical formula of slaked lime slaked lime को जो देखिए बूजा हुआ चुना भी कहते हैं देखिए सी ए ओ है चुना यानि calcium oxide सी ओ हो एच ट्वाइस जब पानी के साथ मिले गया ठीक है option B बना जिससे क्या कहते है और इसके बाद जब कार्मिन डायक्साइड के साथ रियक्ट कर केल्सिम कर्बोनेट वह बनाता है तैन और सी की तरफ चलेंगे तो केमिकल फ़र्मूला किसका पूचा है पूचा है नेक्स्ट पूशन देखेगा आइसो बार आर्दा एटम वीच आप डैस मास नंबर एंड ड इवाज आफ बाद बी अब्रुली कोई रियक्ता प्रुषाइयक की नियुक स्क्री प्रेश कीजिए गा बेल ऑनकी को ताकि हरे एक वीडियो की नोटिकिएशन आप को डेली नाई थर्की के ओपर reminder के रूप में मिलती रहे ठीक अब ध्यान चे सुनिए अगर आपको last five year के previous year question चाहिए solved आज के आज अभी के अभी आप जो है हमें whatsapp पर message कीजिए whatsapp हमारे about section में दिया गया है इस video के description box में आपको whatsapp number मिल जाएगा ठीक है तो वहां से जो है हमें message की जो पीवाई की अपने whatsapp के ओपर पाएगा वो भी solved इसके साथ अगर अभी तक PCM के notes आपने नहीं पड़े आज के आज ही telegram channel पर join करें telegram channel का link आपको इस video के description box में मिल जाएगा इसके अलाबा about section में मिल जाएगा और अगर अभी तक आपने जो है अभी तक एक भी class को TED नहीं किया यह आपकी पहली video है तो इससे पहले 10 video 10 classes already TED के ओपर ले ली गई है और सारी के सारी classes question based है क्योंकि कम समय में अब जो है हमें जादा चीज़ें जो है adopt करनी है बड़ा से बड़ा अपना question bank बनाना है ताकि हर question exam में हमारा सही होगी चलिए question number 59 देखिएगा electron and proton were discovered by their sentence देखिए electron discover किया था जे जे थोंसन ने तो proton किसने का आगया ए गॉल्स्टेन ने जाए इस और दी बिल भी right answer और देखिए फिकर मत कर तेरी महिनत का फल तू जरूर पाएगा आज नहीं तो क्या हुआ तेरा दिन जरूर आएगा एक दिन तेरा दिन जरूर आएगा लेकिन उसके लिए आपको daily practice करना पड़ेगी और महिनत तो करना पड़ेगी question number 60 है ये तो सभी को पता है ना तो carbon है ना तो हमारे पास chlorine है ना तो hydrogen है इसका जो right answer है that is our cobald तो मैं आसा करता हूँ कि अगर आपने मेरे notes पड़े थे आपने PYQ solve किये हैं तो आपका score जो है 30 में से 30 ही रहा होगा तो जो भी आपका score है comment करके हमें जरूर बताइएगा और आज की class में बस इतना ही धन्यवाद जैहिंद जैभाद